तो वेल्कम बेक टू माई चैनल बहुत दिनों से न में वीडियो लेकी नहीं आपा रही हूँ ज्यादा लेकिन हम में दोबारा कंटीनू कर रही हूं इनको तो आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ एक हैर स्टाइल का और बहुत ही प्यारी हैर स्टाइल एंड जिन्हें नहीं आपसे विल्कुल आसानी से बन जाएगी तो मैंने आज हैर स्टाइल बनाई हुए तो आप लोगों को दिखाती हूँ कि मैंने कैसे बनाई है तो चलिए देख लेते हैं अपनी वीडियो को यदि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग सब्सक्रा तो सबसे पहले हम अपने बालों को कॉम कर लेंगे और हमें बीच से एक मांग निकाल कर और साइट के बालों को निकालना जो सामनी के बाले है वो दोनों तरफ के बालों को हम निकाल लेंगे उन्हें सामनी कर लेंगे और उन्हें मोड कर हम एक जुड़ा जैसा बना लेंग तो इस तरह से हमें अपने सामनी के बालों को करना है दोनों साइड से बालों को निकाल कर और उसे इस तरह से हमें गोल करके और एक जुड़ा बना लेना है मतलब हमें सरफ उसे क्लिप से अटेच करना है कुछ भी नहीं करना है और इस तरह से हम उसे फसा लेंगे अब हम अप हमने हाथों, यूजज़ कर के, बालों को उठाएं गे, आभ को मैं बन बनाएंगे हमें लिक लिक सिंपल से बन बनाना तो बस बालों के इस तरह का इस बंडह संय बन बनाता बनाचे। जेस बहुत नहीं है तो बस हमें वही उसी तरह से बनना है ये इसे पी पर भैप पॉह ऑलाव खानर की्वाफर हमारा जूडा बन के रख्वर ॉट्य ऐ अभ उसके बाद अब समय है आर था कॉम और उसके वारे के लिए सब्सक्राइब करेंके तो यह सπα्वचीजा पेस्षा चाहिए कोष। भी मैं सब्सक्राइब करों था सब्सक्राइब कंगुए सब्सक्राइब WiFiणे तो समय शसर क में छोटकुवधार करने बस देखे जिस तरह से बना रही हूं इस तरह से ओठाते जाएंगे और इससे बस राउंड करते जाएंगे ऐसे घुमाते जाएंगे और लिजा कि अपने बालों में हमें मोडन आहें तो यह एक मैसी बन की तरह नजर आता है और बहुत ही संदर लगता है यह तो फंक्शन के लिए बहुत ही सुन्दर बंड बन के तयार होता मतलब एक सिंपल तरीके से और बहुत ही आसानी से बनने वाला यह जूड़ा है जो की हर कोई अपने खुद अपने आप किसी और से करवानी की जरूरत नहीं है हमें तो आप लोग जरूर इस तरह का यह जूड़ा बना के देखेगा और आपनों को खुद समझ में आएगा कि आप यह कर सकते हैं बहुत आराम से कर सकते हैं कर रही हो और हम इस तरह से गजरा लगाएंगे तो जो बिलकूल अलग लुक देदेगा हमारे हायर स्टाइल को और कुछ भी अप लगा सकते कुछ और भी चीज़े इसमें अटेच कर सकते हैं तो मैंने एक ये सिंपल सा गजरा लगाया हुआ है देखे इस तरह से तो कितने आसानी से कितने आराम से गजरा बनके तयार हो गया है मेरा